इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Lefumide 10 Tablet रूमेटॉइड गठिया और सोरियाटिक गठिया के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है। यह रोग की प्रगति को धीमा करने में मदद करता है और दर्द, सूजन और लालिमा से राहत प्रदान करता है। Lefumide 10 Tablet का उपयोग खाने के साथ या बिना करें। इसका अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए आपको इसे नियमित रूप से और एक ही समय पर प्रतिदिन लेना चाहिए। अपने चिकित्सक द्वारा अनुशंसित अनुसार इसे लेते रहें और बेहतर महसूस होने पर भी खुराक पूरी करें। इस दवा का उपयोग करने से कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जैसे मतली, सिरदर्द, अपच, दाने, दस्त, लीवर एंजाइम में वृद्धि और श्वसन पथ का संक्रमण। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि इनमें से कोई भी दुष्प्रभाव समय के साथ दूर नहीं होता है या बदतर हो जाता है। आपका डॉक्टर इन लक्षणों को कम करने या रोकने के तरीकों में मदद कर सकता है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि दवा आपके लिए सुरक्षित है, इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको अपने हृदय, गुर्दे या यकृत में कोई समस्या है। इसके अलावा अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं। आपका डॉक्टर यह जांचने और यह सुनिश्चित करने के लिए नियमित रक्त परीक्षण की सिफारिश कर सकता है कि दवा आपके लीवर को नुकसान नहीं पहुंचा रही है या आपके रक्त की मात्रा को प्रभावित नहीं कर रही है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को दवा लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।